हेलो स्टूडेंट्स, इस ट्यूटोरियल में हम जो बुक क्लास टेंथ की है, फर्स्ट फ्लाइट का जो नाइन्थ चैप्टर है, madam rides the bus को स्टडी करने चल रहे हैं और इसके राइटर हैं वलिक्खा नन। हालांकि ये पेन नेम है, सीडोनिम है, इनका जो रियल नेम वो था आर के कृष्णस्वामी। कई किताबें इन्होंने लिखी हैं, लगभग 75 बुक्स, और इन्हें साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिला था 1978 में। 2006 में इनकी डेथ हो गई 85 ईयर्स की एज में। Title madam rides the bus. अब इसमें मैडम को आप ये मत समझिएगा कि कोई लेडी की बात हो रही है यहाँ पे, बल्कि एक आठ साल की बच्ची की बात हो रही है जो कि क्यूरियस है, आसपास की चीज़ों पे नज़र रखती है और कुछ एडवेंचरस भी है क्योंकि वो बस को अकेले ही राइड करती है और सिंस कि वो दब्बू नहीं है, दुनिया को फेस करने की हिम्मत रखती है, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि उसकी जो मैच्योरिटी थी एट्थ ईयर की बच्ची की, तो इसलिए यहाँ पर इसे आप एक रिस्पेक्ट के तौर पे उसे यहाँ पे मैडम संबोधित किया गया है, एड्रेस किया गया है, जो कि बस का कंडक्टर उसे कहता है। तो मैडम यानी कि वो बच्ची है, वो कैसे बस को राइड करती है, इसकी सवारी के क्या अनुभव होते हैं, क्या उसे नया सीखने को मिलता है, वो हमें इस चैप्टर में पढ़ना है और साथ में इस तरह से स्टडी करना है कि बोर्ड में कोई भी क्वेश्चन आए तो आप उसका आंसर दे सकें सिंपल लैंग्वेज में, ईजी लैंग्वेज में। तो आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि चैप्टर कैसे इंट्रोड्यूस कराया गया है हमें और किस प्रकार से क्यों वो बस की सवारी करने की कोशिश करती है। Before you read in this sensitive story, sensitive story मतलब कि ऐसी कहानी जिसमें हो सकता है आप कहीं कहीं पे दिल आपका दुख जाए, आपके इमोशंस जाग जाए। An eight year old girl's first bus journey, आठ साल की बच्ची की पहली बस यात्रा इनटू द वर्ल्ड आउटसाइड, जो उसे घर से बाहर की दुनिया में लेके जाती है। Her village is also induction, यानी उसके गांव से उसे बाहर लेके जाती है। इंडक्शन का मतलब एक प्रकार से इंट्रोड्यूस कराना किसी से into the mystery of life and death. तो इसी बस की फर्स्ट जर्नी में उसे जीवन और मौत, लाइफ एंड डेथ का अनुभव होता है। She sees the gap between our knowing that there is death. तो ऐसा नहीं उसने कभी डेथ का नाम ना सुना हो, लोगों की मौत के बारे में ना सुना हो, और जीवन क्या होता है वो तो जी रही थी, लेकिन फिर भी वो तो थी बच्ची ही। She sees the gap, gap का मतलब अंतर, फासला होता है, between our knowing that there is death, यानी हम इस चीज़ को जाने कि डेथ भी होती है लोगों की, and our understanding of it, और हम समझ भी पाएँ कि डेथ क्या होती है। तो किसी चीज़ को जानना, उसे समझना, उसे एक्सपीरियंस करना, इसमें गैप है, डिफरेंस, उसी गैप की बात यहाँ की गई है। एक्टिविटी दी गई है यहाँ पे जिसको आप कर सकते हैं कि look at the words and phrases given below, then put a tick against the ones you think you will find in the text. अब देखिए बस की बात है तो पैसेंजर्स भी होंगे, चढ़ेंगे, बस कहीं ना कहीं रुकेगी, बस से उतरेंगे भी, टिकट्स भी लेना पड़ेगा, आवाज़ भी होगी, खड़खड़ाहट की भी आवाज़ होगी, बस चलेगी, सीटें होंगी उसके अंदर, और बस धीमे भी होगी, रेंगते हुए भी चलेगी और विसल भी बजाएगी, यानी हॉर्न देगी।
You must have travelled by bus more than once. आप एक से ज़्यादा बार तो ज़रूर बस में आपने सवारी की होगी। कुछ नहीं तो कितने बच्चे तो बस से स्कूल आते जाते होंगे। What can you see from a fast moving bus? Fast moving bus से आप क्या देखते हो? Given below are some suggestions. यहाँ पे कुछ सजेशंस हैं। Speak briefly about some of these scenes. तो इनके कुछ सीन्स के बारे में आपको बात करनी है और about other such scenes that you have seen, या जिसे आपने देखा उनके बारे में, और write a sentence or two about them. तो इसे आप खुद ही करिए। नदियाँ हैं, दुकानें हैं, मूविंग ट्रेन्स हैं, सब आपने देखा है, तो इनके बारे में आपको कुछ सेंटेंसेस लिखने हैं। अब हम डायरेक्ट टेक्स्ट में चलते हैं। अब चूँकि चैप्टर थोड़ा लंबा है, फोर्थ पार्ट में इसे हम एक पार्ट में कवर कर रहे हैं, तो थोड़ा फास्ट रहेंगे। There was a girl named Valliammai. तो वलियम्मई उसका नाम हो गया। Who was called Valli for short. Short रूप में उसे वल्ली कह के बुलाते थे। उपनाम, छोटा सा नाम घरों का होता है लोगों में। She was eight years old, आठ साल की थी। वेरी क्यूरियस, चीज़ों को जानने की उसके अंदर इच्छा रहती थी, मतलब दब्बू नहीं थी कि हाँ चुपचाप जैसे हो रहा है होने दो, कोई इंटरेस्ट ही नहीं है। She was interested to know about things. Her favourite pastime was standing. अब ऐसे बच्चे शांत एक जगह बैठते नहीं हैं, तो उसका जो फेवरेट पास टाइम था, वो अपना टाइम जो उसका बचता था खाली, वो कैसे पास करती थी, तो सबसे अच्छा उसका टाइम पास था standing in front doorway of her house. तो अपने घर के सामने जो दरवाज़ा था, यानी कि जो फ्रंट डोर था, और बाहर की दुनिया रोड वगैरह था उसके बाहर उसको दिखाई देती थी, तो वहीं वो खड़ी हो जाती थी। Watching what was happening in the street outside, और ये देखती थी कि सामने जो सड़क है बाहर उस पर क्या होता रहता है। देयर वर नो प्लेमेट्स, उसके कोई साथी नहीं थे उसके साथ खेलने वाले। ऑफ हर ओन एज, जो उसकी उम्र के हों। ऑन हर स्ट्रीट, यानी जिस गली में वो रहती थी। And this was all about she had to do, यानी दिस वाज, दिस मीन्स यही जो वो खड़ी होती थी डोरवे पे और बाहर नज़र रखती थी, जो कुछ भी रोड पे होता रहता था स्ट्रीट पर, उसे देखती रहती थी। ये इसका, यानी दिस इसके लिए आया, यही इसका सबसे फेवरेट पास टाइम था, यही वो करती थी उस समय, यानी खेलती नहीं थी, बस वहीं खड़ी रहती थी। But for Valli standing at the front door was every bit, यानी अगर वो प्लेमेट्स के साथ नहीं खेला करती थी क्योंकि उसकी उम्र के नहीं थे, तो ऐसा नहीं था कि वो मिस करती थी बहुत गेम्स को, क्योंकि गेम्स में हम इंजॉय करते हैं। तो जब फ्रंट डोर पे खड़ी रहती थी तो was every bit as enjoyable, यानी हर प्रकार से, यानी कोई कमी ना हो। Every bit as as enjoyable as of the elaborate games, यानी जो भी हम गेम खेलते हैं, छोटे बड़े, कठिन आसान, जो अदर चिल्ड्रन प्ले किया करते थे, तो जो एंजॉयमेंट उससे मिल सकता है उससे कम एंजॉयमेंट उसे यहाँ फ्रंट डोर पर खड़े होकर नहीं मिला करता था। वॉचिंग द स्ट्रीट, स्ट्रीट को देखती थी। Gave her many new unusual experiences. देखिए जो चीज़ हम नॉर्मली जानते हैं, हमारे आसपास होती रहती हैं, उसमें कोई भी खास बात नहीं होती। यूजुअल, अनयूजुअल मतलब uncommon, which was never seen or heard before. So the eight year old girl was a curious girl who did not play with playmates, but she used to stand at the front door and watching what was happening in the streets, and it gave her as much enjoyment as she could obtain from playing with her playmates. And she also got usual and unusual experiences there.
ये देखिए खड़ी होकर देख रही है यहाँ पे और इसने देखिए चिन पर अपनी उंगलियाँ रखी हुई हैं, तो क्यूरियोसिटी है इसकी आँखों में। The most fascinating, fascinating means जिसमें आपका इंटरेस्ट हो और आपको बहुत अच्छा लगे, आप अट्रैक्टेड महसूस करें। The most fascinating thing of all was the bus that travelled between her village. लेकिन सबसे मज़ेदार, जो सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट उसे होता था उस बस में था जो उसके गांव एंड द नियरेस्ट टाउन, और जो नज़दीक का टाउन एरिया था वहाँ को जाती थी, उसको कनेक्ट करती थी विलेज टू टाउन। क्योंकि वो रोज़ आती थी जाती थी, तो ये भी एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग होता है कि देखिए अब फिर बस आती होगी, टाइम हो रहा है। It passed through her street, तो उसके स्ट्रीट से वो गुजरा करती थी। आप लोग प्रीपोजिशन पर नज़र रखिए, to have a very good learning of English writing skill. तो प्रति घंटा, once going to the town and once coming back, तो प्रतिदिन एक बार वो टाउन की तरफ जाती थी और उसके बाद वहाँ से वापस लौटती थी। तो उसे इसमें भी बड़ा मज़ा आता था कि अब बस लौटने वाली होगी, अब बस यहाँ से जाने वाली आने वाली होगी, जाएगी। The sight of the bus, यानी बस को देखते ही, filled each time with a new set of passengers, उसे हमेशा उसमें नए पैसेंजर्स नजर आते थे। Was a source of unending joy for Valli, ये उसे बहुत मस्त कर देता था देखकर। यानी अनएंडिंग जॉय का मतलब यह है कि रोजाना बस को आना है, रोजाना वो खड़े होकर देखती थी, रोजाना नए पैसेंजर्स मिलते थे, तो हर बार नए पैसेंजर्स देख के और फिर बस का आना, फिर बस का जाना, तो ऑल दीज थिंग्स, बच्ची तो थी ही, she felt amused, it was entertaining for her. Day after day she watched the bus, तो प्रतिदिन मतलब एक दिन नहीं, डे आफ्टर डे वो दिन दिन ऐसे देखती रहती थी बसों को। And gradually a tiny wish crept, और धीरे धीरे करके, टाइनी मतलब छोटी सी, विश मतलब इच्छा आपके मन में आ गई, क्रेप्ट रेंगती हुई कहीं से आ गई। तो यहाँ पे क्रेप्ट का मतलब ये है कि धीरे धीरे एक इच्छा उसके अंदर धीरे धीरे मतलब क्रीपिंग करते हुए स्लोली उसके मन में जाग गई। Into her head, head means उसके माइंड में, उसके दिमाग में, उसके मन में बात आई। एंड ग्रू देयर, और वहाँ पर धीरे धीरे वो बढ़ने लगी। कहने का मतलब यह है कि वो जो उसकी डिज़ायर थी धीरे धीरे स्ट्रांग होती चली गई। मतलब first it was only a wish, then वो स्ट्रांग होती चली गई, that is grow. She wanted to ride on that bus, अब उसके अंदर यह है कि मैं भी किसी दिन इसमें यात्रा करके देखूं क्या, इवन इफ जस्ट वंस, चाहे वो एक ही बार मुझे मौका मिले, मिल जाए। दिस विश बिकेम स्ट्रॉन्गर, अब ये विश उसकी स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्गर होती चली गई और स्ट्रॉन्गर होती चली गई, until it was an overwhelming desire. देखिए जो चीज़ आपके दिलो दिमाग पे छा जाए आप उसी के बारे में सोचने लगे, दिस इज कॉल्ड ओवरवेलमिंग, यानी ज़्यादा मात्रा में, लार्ज क्वांटिटी। तो most of the time she felt about कि अगर कभी मौका मिल जाए बस की सवारी करने का। Valli would stare wistfully at the people. देखिए डिज़ायर के लिए कई वर्ड आए हैं, विस्टफुली, यहाँ मीनिंग भी दिया गया लॉन्गिंग। दरअसल लॉन्गिंग इच्छा को कहते हैं, यानी उत्कट इच्छा जो आपकी होती है दैट इज कॉल्ड लॉन्गिंग। और विस्टफुली दरअसल जो चीज़ आपको उम्मीद है कि आपको शायद मिलेगी नहीं कभी, और फिर भी आप उसके बारे में सोचते हैं कि आपको चीज़ मिले, Then we use this wistfully. There is a sadness that we are not going to have it. At the people who got on, मतलब जो उस यात्रा पे बस में करते थे, चढ़ते थे और ऑफ, फिर बस से उतरते थे, मतलब they boarded and unboarded the bus. The bus when it stopped, जब बस रुका करती थी, at the street corner, street के एक कॉर्नर पे जाकर रुकती थी। देखिए जब वो यहाँ से लौटती होगी तो वहाँ से पैसेंजर्स आते होंगे गांव के लिए, वो रुकते होंगे, और जब बस ऐसे आती होगी तो यहाँ से पैसेंजर्स जो पहले से आ रहे हैं वो यहाँ से नए पैसेंजर चढ़ते होंगे। तो इस प्रकार से दो बार उसे बस देखने को मिलती थी। देयर फेसेस, मतलब जो यात्री उतरते थे चढ़ते थे, वुड किंडल, किंडल मतलब होता है एक प्रकार से जागृत कर देना, जगा देना। और यहाँ पर है उसके मन में फीलिंग्स को ले आना, डिज़ायर को, make the feelings desires emotions more intense. In her longings, मतलब अपनी इच्छाओं में, ड्रीम्स, उसके सपनों में, उसकी आशाओं में वो जो यात्री थे उनके चेहरे नज़र आते थे। और जब उनके चेहरे नज़र आते थे तो उसके अंदर वो डिज़ायर, वो लॉन्गिंग, ड्रीम्स और होप्स की तरह उसके दिमाग पर, दिलो दिमाग पर छा जाते थे। मतलब she was overwhelmed with the desire to ride the bus. If one of her friends happened to ride the bus, अगर कभी ऐसा होता था कि कोई उसका दोस्त या उसकी सहेली, उसका कोई भी फ्रेंड अगर वो यात्रा करके लौटता था एंड ट्राई टू डिस्क्राइब, और उसको डिस्क्राइब करने की कोशिश करता था कि उसकी राइड कैसी थी, द साइट्स यानी जो वो देखता था, वो देखती थी टाउन में जाकर, और उसे सुनाता था या सुनाती थी। किसे? वल्ली को। Valli would be too jealous, Valli जल भुन जाती थी, मतलब ईर्ष्या उसके मन में जाग जाती थी, क्योंकि वो तो राइड कर नहीं पा रही थी और वो लोग राइड करके लौटते थे, यानी कि जो वो कुछ करना चाहती थी वो कर नहीं पा रही थी, तो बेचैनी से, और ऐसा होता है बच्चे चिढ़ जाते हैं कि बड़ा यात्रा करके आया है, देखना एक दिन मैं भी जाऊंगी, झूठी। To listen and would shout, तो वो पूरी बात सुनती भी नहीं थी और बीच में ही चिल्ला देती थी। इन English, English में बोलती थी प्राउड प्राउड। देखिए स्लैंग है जो वो लोग यूज़ किया करते थे वहाँ पर। Neither she nor her friends really understood, ना तो वो नॉर हर फ्रेंड्स, ना ही उसके मित्र, really understood the meaning of the word, इसका कोई मीनिंग समझते थे। दरअसल स्लैंग्स यूज़ होते हैं। अब जैसे बहुत ही कॉमन है कि लोग कह देते हैं ठेंगा ले लो, ठेंगा मिलेगा। और मुझे तो अच्छी तरह याद है कि during our childhood in school we use to pronounce a word कद्दू, किसी भी बात पे थोड़ा सा नेगेटिव सेंस लेते हुए। तो ऐसे स्लैंग्स होते हैं आपके स्कूल में भी यूज़ होते होंगे। तो प्राउड प्राउड, और मैं यहाँ पे थोड़ा मीनिंग लगा सकता हूँ कि बहुत घमंडी हो, बहुत बन रही हो, बहुत बन रहे हो, चुप रहो। But they use it often as a slang, लेकिन वो इसका स्लैंग के रूप में अक्सर यूज़ किया करते थे। जैसे मैंने अभी बताया कि कोई चीज़ अगर हम मांगे अपने फ्रेंड से कि यार मुझे दे देना, कद्दू ले ले, मैं इंडियन स्लैंग्स की बात कर रहा हूँ यहाँ पर। इसी प्रकार से स्लैंग हर भाषा में होते हैं। एक्सप्रेशन ऑफ डिसअप्रूवल, और ये स्लैंग डिसअप्रूवल का था, मतलब हम थोड़ा सा नेगेटिव मीनिंग के साथ इसे कहते हैं कि ऐसा नहीं है, वैसा नहीं होगा। तो वो उनकी बातों को सुनने को राजी नहीं रहती थी, बीच में चिल्ला उठती थी, जेलस फील करती थी।
Over many days and months, यानी कई दिन बीत गए और महीने बीत गए, Valli listened carefully to conversations between her neighbours. तो जो वल्ली थी वो क्योंकि क्यूरियस गर्ल थी, ऐसे बच्चे जो हैं हर तरफ नज़र लग रखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं क्या हो रहा है, यानी एक्टिव रहते हैं। तो केयरफुली कन्वर्सेशंस बिटवीन नेबर्स, तो उसके पड़ोसियों के बीच में कोई बातचीत की बात हो रही है। And people who regularly use the bus, तो वो जो बस के बारे में जो कुछ बातचीत होती थी, जो पड़ोसी आते जाते थे करते थे, और जो लोग रेगुलरली यूज द बस मतलब बराबर रोजाना आते जाते थे, हो सकता है गाँव से टाउन, टाउन से गाँव रोज आते हों, ये काम किया करते हों। And she also asked a few discreet questions, और कभी-कभी उनसे कुछ क्वेश्चन भी पूछती थी। डिस्क्रीट का मतलब होता है कि जो चीज़ आप सोच समझ कर विथ फुल इंटेंशन, यहाँ पर लिया हुआ है केयरफुल क्वेश्चंस, तो कुछ समझदारी भरे क्वेश्चन भी पूछती थी, हेयर एंड देयर, जब तब, यहाँ वहाँ। This way she picked up various small details, तो धीरे धीरे उसे छोटी छोटी चीज़ें पता चलने लगी about the bus journey, bus journey को लेकर। जैसे the town was six miles from a village, town यहाँ से छः मील की दूरी पर था। द फेयर वाज थर्टी पैसे वन वे, एक तरफ का किराया तीस पैसे था, which is almost nothing at all, जो कि लगभग कुछ भी नहीं है, मतलब थर्टी पैसा क्या मायने रखता है। She heard one well dressed man say, यानी वेल ड्रेस्ड मतलब कोई अच्छा व्यक्ति रहा होगा, वेल टू डू फैमिली का रहा होगा, रिच रहा होगा। तो उसने इस तरह के व्यक्ति को कहते सुना, तीस पैसा तो कुछ भी नहीं है। बट टू वल्ली, लेकिन वल्ली के लिए, who scarcely saw that much money, scarcely मतलब बमुश्किल से, हार्डली उसने इतना पैसा देखा होगा, मतलब गरीब घर से थी। From one month to the next, इसका मीनिंग मैं ये लगाता हूँ कि एक महीने से दूसरे महीने तक आने तक, यानी तीस दिन के अंतराल पे भी तीस पैसा उसके पास इकट्ठा नहीं होता था। इट सीम्ड अ फॉर्चून, तो वल्ली के लिए तो एक फॉर्चून था। फॉर्चून वैसे लक होता है, लेकिन यहाँ पर फॉर्चून हम a large amount of money, तो तीस पैसा उसके लिए फॉर्चून था और उस व्यक्ति के लिए कुछ भी नहीं था। And this is the world, अमीर एंड गरीब। The trip to the town took forty five minutes, पैंतालीस मिनट का समय लगता था। ये फ्यू डिटेल्स हैं जो उसने बातचीत कर कर और बातों को सुनकर, कुछ क्वेश्चन पूछकर, डिस्क्रीट क्वेश्चंस उसने इकट्ठा कर लिए थे। इसका मतलब यह है कि she was intelligent also, smart girl. On reaching town, town पहुंचने पर if she stayed in her seat, अगर वो अपनी सीट पर बैठी रहे, एंड पेड अनदर थर्टी पैसा, उसने फिर थर्टी पैसा दे दिया, शी कुड रिटर्न होम, तो दोबारा घर लौट सकती है ऑन द सेम बस, उसी बस पर, यानी जाकर थर्टी पैसा, आकर थर्टी पैसा, कुल साठ पैसा। This meant that she could take the one o'clock afternoon bus. तो वो धीरे धीरे अभी सोच रही है कि अब वो एक बजे वाली बस पकड़ सकती है, afternoon bus. Reach the town at one forty five. तो इसका मतलब ये हुआ यहाँ पे, यहाँ जो ईच आवर दिया गया है तो लगभग हर घंटे पर बस मिला करती होगी वहाँ पर, ये हम अंदाज़ा लगा सकते हैं।
तो उसने आफ्टरनून बस पकड़ने की सोची कि हाँ कि अगर मैं आफ्टरनून बस पकड़ लूँ, रीच द टाउन, टाउन पहुँच जाऊँ एट वन फोर्टी फाइव, पैंतालीस मिनट में, and be back by about two forty five, और दो बज के पैंतालीस मिनट तक मैं घर वापस आ चुकी होंगी। यानी कि अगर पंद्रह मिनट के लिए बस रुकती भी है, उसके बाद दो बजे चलेगी तो टू फोर्टी फाइव पे पहुंचा देगी। देन तीन डॉट का मतलब यह है कि अभी भी सोच रही है आगे, not confirmed well. On and on went her thoughts, इसी तरह से आगे उसके थॉट्स उसके दिमाग में चलते रहते थे। ऐसी कैलकुलेटेड एंड रिकैलकुलेटेड, बार बार सोचती थी ऐसे होगा, उतना टाइम लगेगा, यानी वो प्लानिंग कर रही थी कि क्या मैं ऐसा कर सकती हूँ, प्लान्ड एंड रीप्लान्ड, जाना है फिर मूड बदलना, अब जाना तब जाना। तो इस तरह से चीज़ें होती हैं अक्सर सबके साथ, हमारे साथ भी आपके साथ भी, कि करूँ कि ना करूँ, ठीक रहेगा कि नहीं रहेगा। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं। फर्स्ट पार्ट तो समाप्त हो गया। क्वेश्चंस अगर हम यहाँ पे स्टडी करेंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा, वैसे भी फोर पार्ट्स हैं, तो आगे बढ़ते हैं। Well, one fine spring day the afternoon bus was just on the point of leaving the village. खैर एक दिन स्प्रिंग डे मतलब कि स्प्रिंग मौसम में, the afternoon bus was just on the point of leaving, bus बस छूटने ही वाली थी, द विलेज, विलेज से छूटने वाली थी, and turning into the main highway, और मेन हाईवे की तरफ वो मुड़ रही थी। When a small voice was heard, कि अचानक एक स्मॉल का मतलब होता है किसी छोटे बच्चे की आवाज़, वाज हर्ड चिल्लाने की आवाज़ आई, stop the bus, stop the bus, रुको रुको बस को रुको। एंड अ टाइनी हैंड, और एक छोटा सा हाथ, क्योंकि बस चल पड़ी थी लगभग, वाज रेज्ड कमांडिंगली। देखिए वॉइस में डिटर्मिनेशन हो तो वॉइस कमांडिंग हो जाती है, और डिटर्मिनेशन था क्योंकि थर्टी पैसा था उसके पास, वो टिकट ले सकती थी, तो बस को तो रुकवा ही सकती है, बस को रुकना पड़ेगा। तो दृढ़ आवाज़ में, स्ट्रॉन्ग साउंड, फोर्सफुली साउंड, रोको बस रोको। The bus slowed down to a crawl. अब देखिए बस रुकी और धीरे धीरे क्रॉल मतलब जब बस बहुत धीमे होके रेंगती सी नजर आती, then it is crawl. And the conductor, जो कंडक्टर था बस का, स्टिकिंग हिज हेड आउट, यानी अपना बाहर सिर निकालते हुए दरवाजे के, सेड हरी देन, मतलब उसने कहा बस रुको बस रुको, तो उसने कहा तब जल्दी करो फिर, tell whoever it is to come quickly, और जो कोई भी है बस में सवारी करनी है जिसको कहो जल्दी चला है। इट इज़ मी, अरे मैं हूँ, साउटेड बल्ली, बल्ली ने कहा I am the one who has to get on, मुझे बस पकड़नी है, मुझे बस पे चढ़ना है। By now the bus had come to a stop, अब तब तक बस रुक चुकी थी लगभग। And the conductor said, conductor ने कहा oh really you don't say so, मतलब मुझे विश्वास नहीं हो रहा जो तुम कह रही हो, यू डोंट से सो, कि ये क्या कह रही हो। यस हाँ, I simply have to go to town, मुझे बस टाउन जाना है, said Valli still standing outside the bus. अच्छा बस रुकी हुई है, वो बस के बाहर खड़ी है और कंडक्टर से कन्वर्सेशन हो रहा है। And here is my money, और ये देखो पैसा है। उसने सोचा कि थर्टी पैसा ज़रूरी है, इसके बिना बस से नहीं जा सकते, तो उसने तुरंत पैसा दिखा दिया। She showed him some coins, और कुछ कॉइन्स दिखाए। Okay okay but first you must get on the bus, लेकिन पहले बस में चढ़ो जल्दी। Said the conductor and he stretched out a hand to help her up, और उसने अपना हाथ आगे बढ़ाया कि बच्ची को हाथ थमा के और ऊपर खींच ले।
नेवर माइंड, तुम मत चिंता करो। She said, I can get on by myself, मैं खुद ही चढ़ लूँगी। You don't have to help me, तुम्हें मेरी मदद करने की ज़रूरत नहीं है। Means smart, intelligent, commanding and self helping, जिससे पता चलता है कि उसकी खुद की कुछ सेल्फ स्टीम भी थी। The conductor was a jolly sort, थोड़ा मजाकिया टाइप का था। फॉन्ड ऑफ जॉकिंग, उसे जोक करना, हंसी मजाक करना अच्छा लगता था। ओह प्लीज़ डोंट बी एंग्री, अरे गुस्सा मत हो with me my fine madam. अब देखिए यहाँ पे उसमें माई फाइन मैडम, अब फाइन का मतलब तो वैसे बढ़िया होता है, लेकिन फाइन रिस्पेक्ट के रूप में भी यूज़ किया जाता है, तो उसने मैडम कहा। He said here have a seat right up there, अच्छा चलो ठीक है आ जाओ बैठ जाओ वहाँ जाके सामने। एवरीबडी मूव असाइड प्लीज़, सब लोग थोड़ा थोड़ा खसको। Make way for ma'am, madam को रास्ता दो आगे बढ़ने के लिए। It was the slack time, slack time का मतलब होता है कि ऐसा टाइम जब आपके पास कोई काम वगैरह ना हो। And there were only six और सेवन पैसेंजर्स, उसमें पैसेंजर्स कम थे on the bus. They were all looking at Valli and laughing, सब लोग वल्ली को देख रहे थे और हंस रहे थे। और ये भी कम मजाकिया नहीं था कि मैडम को रास्ता दो, अब उतने कम पैसेंजर्स थे तो रास्ता बनाने की ज़रूरत है। विद द कंडक्टर, तो कंडक्टर भी हंस रहा था। Valli was overcome with shyness, अब वल्ली को थोड़ा शर्म आ गई क्योंकि सब लोग हंस रहे थे उसको देख के। ओवरकम का मतलब ये होता है कि उसके ऊपर थोड़ा सा शर्म छा गई, हावी हो गई। अवॉइडिंग एवरी वन साइड, सबकी आंखों को बचाते हुए she walked quickly to an empty seat, जल्दी जल्दी चलते हुए एक खाली सीट पर चली गई और बैठ। ये देखो कंडक्टर को खींच काढ़े हुआ है और ये रही Valli. May we start now ma'am, अब देखिए यहाँ भी हंसी मजाक है। मैडम अब हम चलें, शुरू करें, बस चलाएं। द कंडक्टर आस्क्ड स्माइलिंग, मुस्कुराते हुए। Then he blew his whistle, उसके उसने घंटी बजाई, मतलब सीटी बजाई। And the bus moved forward with roar, और बस रफ्तार के साथ आगे बढ़ गई। It was a new bus, नई बस थी। Its outside painted a gleaming white, चमकता हुआ वाइट पेंट था बाहर की तरफ। सम ग्रीन स्ट्राइप्स, उसके ऊपर हरी पट्टियाँ थीं। अलॉन्ग द साइड्स, साइड्स पर मतलब बस के साइड पे, right and left. Inside the overhead bars shone like silver. अब ओवरहेड बार्स का मतलब होता है कि जो आपके सिर के ऊपर जो छड़ी लगी होती है इनको पकड़ कर आप चल सकते हो बस में, जब सीट नहीं मिलती तो वो सिल्वर की तरह चमक रहे थे। Directly in front of Valli, यानी वल्ली के ठीक सामने, अबव द विंडशील्ड, मीन्स की जो खिड़की पर शील्ड लगी होती है जहाँ पे ड्राइवर बैठा होता है, there was a beautiful clock, वहाँ पे घड़ी लगी हुई। तो उसका तो काम हो गया कि उसे राइट टाइम पर लौटना था। The seats were soft and luxurious, seats बड़ी अच्छी थी, सॉफ्ट थी, मुलायम थी और आरामदायक थी। वल्ली डिवॉर्ड एवरीथिंग, देखिए डिवॉर्ड मतलब होता है कोई चीज़ जल्दी जल्दी निगल जाना खाते समय, लेकिन यहाँ पे मतलब ये है कि शी वाज ऑब्जर्विंग थिंग्स, जो भी चीज़ें बगल से गुजर रही थी, क्योंकि बस जा रही थी तो चीज़ें जल्दी से गुजरती होंगी, तो जल्दी जल्दी उन्हें वो ऑब्जर्व करके वो दिमाग में बैठा रही थी मेमोरी में। एवरीथिंग विद हर आइज, और सब कुछ अपनी आंखों से वो देख रही थी और आंखों से ही डिवोर कर रही थी, क्योंकि खाने पीने की चीज़ थोड़ी थी आसपास, वो नज़ारे थे जो बस की बगल से उसे शीशे से दिखाई देते थे।
But when she started to look outside, लेकिन जब उसने बाहर देखना शुरू किया, she found her view cut off by a canvas blind that covered the lower part of her window. Means अभी वो अंदर बैठे बैठे जितना दिखाई दे रहा है उसे वो देख रही थी। जो सामने विंडशील्ड लगी हुई थी, जिसे विंड स्क्रीन भी कहते हैं, ड्राइवर के सामने हवा से बचाव के लिए। She found her view cut off, जब अपनी बगल की खिड़की से उसने बाहर झांकने की कोशिश की तो वो ठीक से देख नहीं पा रही थी। और वो क्यों नहीं देख पा रही थी? क्योंकि canvas blind that covered the lower part of her window, जो विंडो का जो लोअर पार्ट था वो ट्रांसपेरेंट नहीं था। So she stood up on the seat and peered, peered मतलब झांकना, ओवर मतलब ऊपर, ब्लाइंड मतलब जो हिस्सा शीशे का कवर था और दिखाई नहीं दे रहा था तो उसके ऊपर वाला हिस्सा वहाँ से साफ दिखाई देता था, बाहर का व्यू। तो वो ऊपर उठकर सीट पर खड़ी होकर देखने की कोशिश करती थी, क्योंकि वो बच्ची थी, छोटी थी, उसकी हाइट उतनी नहीं थी। The bus was now going along the bank of a canal. तो इस वक्त वो नहर के किनारे से गुजर रही थी। रोड वाज वेरी नैरो, सड़क नैरो थी यानी कम चौड़ी थी। On one side there was a canal, तो एक तरफ तो कैनाल थी, एंड बियॉन्ड इट उसके उस पार पाम ट्रीज थे, मतलब कैनाल है तो एक तरफ बस जा रही है, दूसरी तरफ पाम ट्रीज, ग्रास लैंड्स यानी घासें और डिस्टेंट माउंटेन्स और पहाड़ भी दिखाई दे रहे थे। And the blue blue sky, और दूर जो होराइजन बनता है ना तो ब्लू स्काई भी दिखाई दे रहा था। On the other side was a deep ditch, और एक खाई भी थी। And then acres and acres of green fields, और चारों तरफ फैले हुए खेत, ग्रीन ग्रीन ग्रीन, चारों तरफ हरियाली नजर आ रही थी। मतलब she was first time on the bus ride and enjoying the sight seeing there as far as the eye could see. जहाँ भी नज़र जाती थी, जितनी दूर तक जाती थी, हरे भरे खेत ही नज़र आ रहे थे। ओह, it was also wonderful. अब चूँकि गांव में रहती थी अपने, ये नज़ारा उसे देखने को नहीं मिलता था इतनी दूर तक का, तो उसने कहा वो कितना शानदार है ये सब, हाउ वंडरफुल, अद्भुत। Suddenly she was startled by a voice, अचानक एक वॉइस से वो चौंक गई, मतलब सरप्राइज्ड। लिसन चाइल्ड, ए बच्चे सुनो, you should not stand like that, तुम्हें इस तरह नहीं खड़े होना चाहिए, सिट डाउन, बैठ जाओ। सिटिंग डाउन शी लुक्ड, अच्छा वो बैठ गई। She looked to see who had spoken, और बैठ के इस तरफ देखी कौन बोला ये। It was an elderly man, एक उम्रदराज व्यक्ति था, who had honestly been concerned for her. अच्छा चूंकि वो बुजुर्ग था तो बच्ची को लेकर थोड़ा सा चिंतित भी था, कंसर्न फॉर हर कि भाई बच्ची है और कहीं ऐसा ना हो कि कोई एक्सीडेंट हो जाए। बट शी वाज अनॉयड, लेकिन उसे अच्छा नहीं लगा। बाय हिज अटेंशन, मतलब वो इतना ध्यान इसके ऊपर दे कि बच्ची क्या कर रही है क्या नहीं कर रही है, क्योंकि वो तो थोड़ा इंजॉय करना चाहती थी और बच्चे इंजॉय तभी कर पाते हैं जब और लोगों की नज़र ना हो। तो शी वाज अनॉयड, उसे उसकी ये जो चिंता है उसका इतना केयर अच्छा नहीं लगा, परेशान करने वाला लगा। There is nobody here who is child. अच्छा ये मैंने कहा ना कि दब्बू नहीं थी, शुरू में ही आपको बता दिया था। There is nobody here who is child, यहाँ आसपास बच्चा तो कोई नहीं है।
She said heartily, जिसमें थोड़ा रिस्पेक्ट ना हो, थोड़ा सा जिद और घमंड टाइप की आवाज़ में जब आप बोलते हैं तो ने कहा यहाँ कोई बच्चा तो नहीं नज़र आ रहा। I have paid my thirty पैसा, मैंने अपने तीस पैसे दिए हैं, लाइक एवरी वन एल्स, जिससे कि सब लोग देते हैं, क्योंकि बच्चों को आधा लगता है या बहुत छोटे बच्चे होते हैं तो माफ़ किया जाता है उनका किराया। तो ने कहा मैं बच्ची नहीं हूँ। द कंडक्टर चाइम्ड इन, वैसे चाइम के डिफरेंट मीनिंग भी होते हैं, लेकिन यहाँ पर उसने बीच में दखल देते हुए, इंटरप्शन क्रिएट करते हुए, ओह sir but this is a very grown up madam, अरे सर ये बहुत मैच्योर बड़ी मैम है। Do you think a mere girl could pay her own fare, क्या आपने कभी देखा है कि सिर्फ एक लड़की, यहाँ पे मतलब बच्ची के लिए है, वो अपना किराया खुद दे? क्योंकि देखिए इस उम्र के जो बच्चे आते हैं उनके पेरेंट्स उन्हें किराया देते हैं। And travel to the city all alone, और सिटी तक अकेले जाए, means she is madam and she is a grown up mature lady, किस तरह ये बिहेव कर रही है लड़की। Valli shot an angry glance, अब वली को थोड़ा सा व्यंग अच्छा नहीं लगा, गुस्से में उसने एक नज़र देखा, एट द कंडक्टर को देखा, and said I am not a madam, मैं मैडम नहीं हूँ, प्लीज़ रिमेंबर दैट, आगे से याद रखना इसको। First time riding a bus and what a commanding temperament this girl has, and you have not yet given me my ticket, और हाँ आपने मुझे अभी अपना टिकट नहीं दिया मुझे, यानी कंडक्टर की वॉट लगा दी। आई विल रिमेंबर, ओ हो हो हो, अब मैं आगे से याद रखूँगा। द कंडक्टर सेड मिमिकिंग, मतलब जिस प्रकार से बच्ची ने बोला था उसी प्रकार से उसकी टोन में। एवरी वन लाफ्ड, सब हंसने लगे। And gradually Valli too joined in the laughter. अच्छा, चूँकि जितना गुस्सा थी अब इसकी मिमिक्री पे वो ठंडा पड़ गई तो वो भी हंसने लगी। द कंडक्टर पंच, क्योंकि बच्चे ना बहुत जल्दी हंसते हैं, थोड़े से भी जोक होता है तो। The conductor punched ticket, conductor ने एक पंच मारा, उसमें होल किया टिकट में, and handed it to her, उसको दे दिया। Just sit back and make yourself comfortable, आराम से बैठो, यानी कि नीचे आराम से टेक लेके बैठो and feel comfortable. Why should you stand when you have paid for a seat, जब तुमने सीट के लिए पैसा दिया ही है तो क्यों खड़ी होती हो? बिकॉज आई वांट टू, क्योंकि मुझे खड़े होना है। स्टैंडिंग अप अगेन, दोबारा खड़ी हो गई। दरअसल बच्ची तो थी ही अभी, बचपना तो था उसके अंदर, लेकिन चूंकि बस में राइड कर रही थी तो वो इतना तो जानती थी कि लोगों को बहुत ज़्यादा अटेंशन अपने ऊपर नहीं देना है और थोड़ा सा कड़क पेश आना है जिससे कि उसे कोई परेशान ना करे, या जो भी उसके अंदर फीलिंग रही हो, थी वो बच्ची अभी, और उसके अंदर सेल्फ रिस्पेक्ट थी। But if you stand on the street, लेकिन तुम स्ट्रीट पे इस तरह खड़ी होगी, यू मे फॉल, गिर सकती हो, एंड हर्ट योर सेल्फ, तुम्हें चोट पहुंच सकती है। When the bus makes a sharp turn, जैसे अचानक बस अचानक मुड़ी स्पीड में तो तुम गिरोगी ज़रूर। एंड हिट्स अ बम्प, या कोई रोड बहुत रफ रोड पे चल रही है और कोई ऊंची नीची चीज़ से टकरा गई तो भी तुम गिरोगी। That is why we want you to sit down child, इसलिए हम चाहते हैं बेटा आप बैठ जाओ नीचे। I am not a child, मैं बच्ची नहीं हूँ, आई टेल यू, बता दूँ मैं कई बार बोल चुकी हूँ। She said irritably, चिढ़ कर उसने बोला। I am eight years old, मैं आठ साल की हूँ। अब यहाँ समझ में नहीं आ रहा कि वो इतना क्यों इरिटेट होती है जब उसे बच्चा बोला जाता है तो। इसका मतलब ये है कि वो लाइफ बहुत ही स्ट्रगल वाली जी रही थी और बहुत धनी परिवार से नहीं थी, तो शायद वो थोड़ा टफ हो गई थी। ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स, बेशक बेशक, बिल्कुल। How stupid of me, अरे मैं भी कितना बेवकूफ़ हूँ। एट ईयर्स, यस यस, आठ साल। माय मतलब अपनी बुद्धि को बल देता हुआ और अपने को बोलता हुआ, यानी मैं इसे याद रखूँगा, माय। और दूसरा मीनिंग यहाँ निकाल सकते हैं कि माय फाइन लेडी, जो वो बोलने वाला था, जो बोलता रहता। The bus stopped, बस रुकी। Some new passengers got on, कुछ नए चढ़े। And the conductor got busy for a time, तो कुछ समय के लिए कंडक्टर बिजी हो गया, उनका टिकट लेना, पैसा लेना। Afraid of losing her seat, अब उसने सोचा नए नए पैसेंजर आ रहे हैं, कहीं सीट गायब ना हो जाए। बल्ली फाइनली सैट डाउन, बल्ली बैठ गई। एंड देखिए चालाक भी है, she is a clever girl also. An elderly woman came and sat beside her, अब उसके बगल में सीट खाली थी तो एक बूढ़ी औरत आई और बैठ गई उसके बगल में। बूढ़ी का नहीं मतलब उम्र दराज। Are you all alone dear, अरे बेटा आप अकेली हो क्या यहाँ पे? She asked Valli as the bus started again, जब बस दोबारा शुरू हुई तब। अब उसे अटेंशन बिल्कुल पसंद ही नहीं है। Valli found the woman absolutely repulsive, माने जिस चीज़ से आपको घृणा हो, डिसलाइक हो, यानी आप उसके पास जाना पसंद ना करें, ठीक उसी प्रकार जैसे मैग्नेट होता है तो नॉर्थ पोल पे साउथ पोल वाला लेकर आओ तो वो जुड़ेगा, और अगर नॉर्थ को नॉर्थ से जोड़ोगे तो रिपल्स कर देगा। तो वो लेडी उसे थोड़ा डिस्कस्टिंग लगी, अच्छी नहीं लगी, उससे दूर रहने की इच्छा हो रही थी, repulsive. Such big holes she had in her ear lobes, उसके कानों में बड़े बड़े छेद थे। And such ugly earrings in them, और जो उसने इयरिंग्स पहने हुए थे वो भी उसे अच्छे नहीं लग रहे थे, अगली लग रहे थे। देखिए बच्चे जो होते हैं ना, उनकी चॉइस तुरंत बनती है, तुरंत बिगड़ती है। किसी छोटे बच्चे को आप लेके किसी दुकान पे जाओ, उसे वो क्या लोगे, ये वाली टॉफ़ी, ये वाली टॉफ़ी, ये वाली, वो मिनट नहीं लगाएगा, तुरंत बताएगा ये लेना है, वो लेना है। शुरू। And she could smell the betel nut, मतलब जो सुपारी खा रही थी पान के साथ, तो उसकी जो स्मेल आ रही थी उसके बारे में है कि उसकी स्मेल को वो महसूस कर सकती थी। The women was chewing, जो चबा रही थी। And she the betel juice, तो पान खाते वक्त जो जूस यानी कि जो लाल लाल उसका जो पान को चबाने से बूंदें बाहर की तरफ नजर आती हैं, that was threatening to spill over, मतलब कोई चीज़ फुल होके और उसके बाद भी उसमें कोई चीज़ डालिए तो गिरनी शुरू हो जाती, स्पिलिंग, तो वो कब मुंह से निकल कर नीचे गिर जाए, ओवर हर लिप्स, उसके होठों से नीचे की तरफ, एट एनी मोमेंट। इयरिंग्स पहने हुए थे, बड़े बड़े छेद थे, पान खा रही थी और कभी भी पान यानी बीटल जूस कभी भी नीचे गिर सकता था। ओह, यानी उसको अच्छा नहीं लगा। Who could be sociable with such a person, sociable मतलब जो लोगों से मिलना जुलना अच्छा लगे जिसको, विद सच ए पर्सन, इस तरह के व्यक्ति से कौन मिलना चाहेगा, बात करना चाहेगा, मेल मिलाप करना चाहेगा। That is why repulsive. Yes I am travelling alone, हाँ अकेले ट्रैवल कर रही हूँ। शी आंसर्ड कर्टली, मतलब रूखेपन के साथ, rudely. And I have got a ticket too, और मेरे पास टिकट भी है। मुझे हंसी आ रही है इस पर क्योंकि मेरे ख्याल से उसने ये इसलिए बोला था कि उसे कोई ये ना कहे कि तुम बच्ची हो, अभी छोटी हो, और कहीं ये ना कहे कि तुम सीट से उठो। Yes she is on her way to town, हाँ, कंडक्टर ने बीच में बोलते हुए कहा, जी ये टाउन की तरफ जा रही हैं विद थर्टी पैसे टिकट, और तीस पैसे का टिकट लिया है इन्होंने। ओह, why don't you mind your own business. अब इसमें कंडक्टर को बोलने की कोई ज़रूरत नहीं थी। तपाक से जवाब दिया वल्ली ने, तुम अपने काम से काम रखो, said Valli. But she laughed all the same. लेकिन थोड़ा सा वो हंस भी थी, क्योंकि अब वो समझ गई थी कि थोड़ा सा जोकर टाइप का और जॉली मूड का ये व्यक्ति है, तो वो जान रही थी कि वो बदमाशी कर रहा है थोड़ा सा। And the conductor laughed, conductor भी हंसने लगा। बच्चों का रोना और मुस्कुराना इसमें टाइम नहीं लगता। But the old woman went on with her drivel, मतलब जो बकवास करते हो ना वो आपकी ड्रिबल हो जाती है। Is it proper for a such young person to travel alone. अब वो देखिए वो लेडी जो है ना वो कुछ ज़्यादा ही अब पर्सनल हो रही है उसके ऊपर। क्या इस तरह के छोटे बच्चे यानी कि यंग पर्सन यहाँ पे वही बल्ली का अकेले यात्रा करना इस तरह से ठीक है? Do you know exactly where you are going in town? आखिर तुम्हें पता भी है तुम टाउन में कहाँ जा रही हो? What is the street, street कौन सी है? What is the house number, house number कौन सा है? You need not bother about me. Valli अब अच्छे से टैकल कर रही थी सबको। कहा तुम्हें मेरे बारे में यानी आपको मेरे बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। I can take care of myself, मैं अपना ख्याल रख सकती हूँ। Valli said turning her face towards the window and staring out. और उसने अपना फेस मतलब इस तरह बोलते हुए बड़े रूखेपन से खिड़की की तरफ कर लिया और बाहर झांकने लगी। अगर आपने ध्यान से सुना होगा इस पूरे चैप्टर को जो भी मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो आप बहुत आसानी से आंसर दे सकते हैं इनको। कोई भी आंसर ले लीजिए, जैसे why didn't Valli want to make friends with the elderly women? Because she appeared to be repulsive. She had big earlobes, ugly earrings, and the betel juice could spill over any time. So who will like to sit with such a person? आगे चलते हैं थर्ड पार्ट में। हर फर्स्ट जर्नी, उसकी पहली यात्रा। व्हाट केयरफुल, कितना सावधानी से, ध्यान से, पेन्सटेकिंग, जब बहुत मेहनत के साथ और बहुत ध्यान से आप कोई काम करते हैं that is painstaking. Elaborate का मतलब कि पूरे माइन्यूट डिटेल के साथ पूरा ध्यान रखते हुए प्लान आप बनाते हैं, that is called elaborate plan. मतलब पूरे चीज़ों का ख्याल रखते हुए कहीं कोई लैप्स ना होने पाए। She had had to make for it, यानी इट मतलब जो जर्नी उसकी है फर्स्ट जर्नी, इसके लिए यहाँ पे इट आया है प्रोनाउन, तो इसके लिए उसने बहुत तैयारी की थी। She had थ्रिफ्टली मतलब बचा बचा कर बड़ी कंजूसी के साथ सेव्ड what ever stray coins, यानी यहाँ वहाँ जो भी पैसे उसको मिल जाते थे, कॉइन्स मिल जाते थे, केम हर वे। अब केम हर वे का मतलब नहीं उसको पड़े मिल जाते थे, मतलब कि उसकी माँ ने दे दिया, कहीं वो काम करती होगी वहाँ से मिल गया, मतलब जहाँ से भी तहाँ से उसको अगर कोई कॉइन्स मिलता था उसे बचा के रखती थी। रेजिस्टिंग, रेजिस्टिंग मतलब कोई चीज़ आप पे हावी होने की कोशिश कर रही है और आप उससे अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। एवरी टेम्पटेशन, टेम्पटेशन मतलब लालच, तो वो लालच कि यहाँ खर्च कर दूँ वहाँ खर्च कर दूँ, तो उस लालच पे लगाम लगाकर अपने लालच पे कंट्रोल करना मतलब resisting, controlling every temptation to buy peppermints. जैसे पेपरमिंट खाती रहती होगी, कभी खिलौने खरीद लिए, कभी बलून्स खरीद लिए, तो कुछ नहीं कर रही थी इस वक्त, मन में आता था लेकिन कंट्रोल करती थी।
Like and finally she had saved total of sixty paisa, और अंत में उसने सिक्सटी पैसा बचा ही लिया। How difficult it had been, कितना कठिन था। यहाँ वो बच्ची देखिए एक एक करके पैसे जोड़ रही थी। ये पता नहीं कि उस दुनिया को बनाने वाले ने इस तरह की गरीबी दी दी और बहुत लोगों को अमीरी दी। Particularly that day at the village fair, खासकर उस दिन जिस दिन विलेज फेयर लगा था। वो ओ यानी पैसा उसके पास है लेकिन वो खर्च नहीं कर सकती। बट she had रिजोल्यूटली, मतलब पूरे दृढ़ता के साथ, फुल डिटर्मिनेशन, मतलब फैसला ले लिया तो ले लिया, इस तरह से। स्टाइफल्ड स्ट्रॉन्ग डिज़ायर, यानी कहते हैं ना कि मैंने अपनी सारी इच्छाओं को दमन करते हुए, सारी इच्छाओं को गला घोंटते हुए मैंने पैसा बचाया, तो वो चीज़ यहाँ पे आ रही है। लेकिन यहाँ पे मैरी गो राउंड, ये झूला है जो गोल गोल घूमता है चारों तरफ, चक्कर खाता है। Even though she had the money, उसके पास पैसा था, वो मेले में गई थी, झूला झूल सकती थी, लेकिन उसने इसलिए झूला नहीं झूला क्योंकि उसे बस राइड करनी थी। तो यहाँ पे थोड़ा सा हार्ट हम लोगों का भी सेंसिटिव होता है इस लड़की को लेकर, कितनी मुश्किल से उसने पैसे बचाए थे। लेकिन यहाँ से हमें एक सीख भी मिलती है कि अपनी विल पावर को अगर आप स्ट्रॉन्ग करें तो आप अपने मकसद में कामयाब हो सकते हैं। यहाँ जितने कंट्रोल्स उसने किए हैं, इतने बड़े-बड़े लोग नहीं कर पाते हैं। शास्त्रों में लिखा भी गया है कि जो अपनी इच्छाओं पे कंट्रोल कर लेता है वही वास्तव में इस जीवन में सुखी रह पाता है, नहीं तो इच्छाएं तो आदमी को हमेशा बेचैन किए रहती हैं। तो उसने एक एक करके पैसा बचाया, पूरी प्लानिंग की, अपने हर लालच पे, अपने हर शौक पे उसने कंट्रोल किया, पैसा खर्च नहीं किया। After she had enough money, जब उसके पास पर्याप्त पैसा हो गया, हर नेक्स्ट प्रॉब्लम वाज, अब एक समस्या और थी, how to slip out of the house. ओ ये बात भी थी, मतलब बच्ची थी, इसने कितनी मुश्किल से पैसा बचाया, लेकिन हिम्मती भी थी। अब देखिए वो घर में बिना बताए निकलना चाहती है, विदाउट हर मदर्स नॉलेज, यानी उसकी माँ को ना पता हो, क्योंकि अगर उसकी माँ को पता होगा तो शायद वो अकेले नहीं आ पाएगी, और शायद वो ये चाहती थी वो अकेले ही राइड करे और दुनिया को देखे, आनंद उठाए उसका, या जो भी वजह रही हो, डर हो कि शायद मुझे जाने नहीं दिया जाएगा या पैसे की कमी का कारण बताया जाएगा, कुछ भी हो। But she manage this without too much difficulty, लेकिन इस समस्या का भी उसने बहुत अच्छे ढंग से, ज़्यादा समस्या नहीं होने पाई, उसने उसका हल ढूंढ लिया। एवरी डे आफ्टर लंच, यानी प्रतिदिन लंच के बाद हर मदर वुड नैप, मतलब थोड़ी देर के लिए सो जाती थी। वैसे नैप माने होता है छोटी नींद। From about one to four, एक से चार बजे तक सोती थी, यानी तीन घंटे। Valli always use these hours for her excursions, तो बल्ली अक्सर इन्हीं तीन घंटों में, क्योंकि वो भी खाली रहती थी। एक्सकर्सन मतलब होता है कि थोड़ा सा बाहर निकलिए, टहलिए, घूमिए, इस तरह की यात्राओं के लिए मौज मस्ती, excursions. As she stood looking from the doorway of her house. अच्छा, वो बाहर नहीं जाती थी, मतलब उसका एक्सकर्सन यही था कि वो डोरवे पे खड़ी होकर और फिर वो देखा करती थी बाहर क्या हो रहा है। और sometimes even ventured out into the village, कभी कभी गांव के अंदर भी चली जाती थी। वेंचर मतलब होता है कि यहाँ पे जो मीनिंग दिया है मैं वही मीनिंग ले लेता हूँ, वेंट कॉशियसली करेजियसली। देखिए वेंचर में हिम्मत शामिल होती है। वेंचर का मतलब ये होता है आप कोई भी ऐसा कदम उठाएं, चाहे किसी भी काम के लिए, जिसमें आपको रिस्क भी हो, आप सफल भी हो सकते हैं, असफल भी हो सकते हैं, नुकसान भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो जोखिम जिसमें हो और करेज की भी आवश्यकता पड़े, दैट इज कॉल्ड वेंचर। तो कभी-कभी गांव में निकल भी जाती थी, यानी उसके लिए नॉर्मल नहीं था गांव में जाना, इसलिए वेंचर लिखा हुआ है।
तो सावधानी से। Today these same hours could be used for her first excursion outside the village. आज पहली बार वो गांव के बाहर मीन्स अपनी प्लेजर जर्नी के लिए वो निकलने वाली थी। उसी तीन घंटे में जब उसकी माँ सोती थी। The bus rolled on cutting across, तो ये थोड़ा सा यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बीच में दे दिया गया, वो अभी बस में ही है। The bus rolled on now cutting across a bare landscape. तो बस रोल रोल मतलब चलती चली जा रही थी, cutting across a bare landscape. देखिए लैंडस्केप आप जानते हैं, फोटोग्राफी आपने की होगी, दूर यानी आप बैठे हुए हैं और खड़े हुए हैं और दूर का नज़ारा जब आपको नज़र आता है, पृथ्वी के ऊपर जो भी नज़र आता है आपको, वो लैंडस्केप हो जाता है। यानी आप यहाँ खड़े हैं और दूर जो भी नज़र आ रहा है, यानी पहाड़ हो या मैदान हो या खेत हो, कुछ भी हो, तो लैंड के ऊपर जो भी आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे बना हुआ वो। And now rushing through a tiny hamlet, तो फिर वो बेयर मतलब विदाउट एनी कवरिंग, तो जो लैंडस्केप है वो दिखाई दे रहा था तो बेयर लैंडस्केप हो गया, लिटरेचर है ऐसे लिखा जाता है। नाउ रशिंग थ्रू मतलब तेज़ी के साथ बस अ टाइनी हैमलेट, एक छोटे से गांव से गुजर रही थी, और past an odd wayside shop, या रास्ते में किनारे पे शॉप पड़ती थी तो उस शॉप के बगल से गुजर रही थी। Sometimes the bus seemed on the point of gobbling up. देखिए गॉबल का मतलब होता है कि निकल जाना, यानी मुंह में आपने डाला और गप और अंदर। तो चूँकि पहली बार बस राइड कर रही थी तो जब आप बस में बैठते हैं तो आपको लगता है सामने से जो बस आ रही है वो टकराई जाएगी, ऐसा लगता है कि जो बस है वो पूरा रास्ता घेर के चल रही है। तो जब कभी बस सामने से आती थी तो ऐसा लगता था जैसे इस बस में टकरा जाएगी, that is called gobbling up का यूज़ हुआ है कि इसमें ऐसे घुस जाएगी बस आगे निकल जाएगी। तो इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा लिटरेरी वर्ड यूज़ किया गया है कि कहीं एक्सीडेंट होने की संभावना बनी रहती थी। अब another vehicle that was coming toward them, ये उसकी नज़र से देखा जा रहा है, उस बच्चे की नज़र से, इसलिए इस तरह लिखा गया है। और अब पेडेस्ट्रियन, कभी कभी कोई पैदल यात्री आता तो लगता था शायद बस के सामने ही आ गया, बस में समा जाएगा। Crossing the road, but lo, ये भी स्लैंग है, एक एक्सक्लेमेशन, और हम लोग हिंदी में भी यूज़ करते हैं, लो देख लो, लो ये क्या हुआ, लो अब क्या होगा। तो समहाउ किसी तरह से इट पास्ड ऑन स्मूथली, लेकिन किसी तरह से वो स्मूथली बस चली जा रही थी, ये बच्ची की नज़र से है। Leaving all obstacles safely behind, जितनी भी रुकावटें बीच में आ रही थी, अब जैसे कोई पैदल यात्री आ रहा है, साइकिल से आ रहा है, कोई बस आ जा रही है सामने से, कोई गाड़ी आ रही है, तो उन्हें वो रुकावट समझ रही थी। सबको पीछे छोड़ते हुए बस आगे निकलती चली आ रही थी। Trees came running toward them, पेड़ तो जैसे दौड़ते हुए इसकी तरफ चले आ रहे हैं। अब जो कि फर्स्ट टाइम बस राइड कर रही थी तो निश्चित है कि बस आगे बढ़ेगी तो पेड़ इस तरफ नजर आएंगे। But then stopped as the bus reached them, लेकिन जब बस उन पेड़ों के पास पहुंचती थी तो पेड़ रुक जाते थे। एंड सिंपली स्टूड देयर, और खड़े रहते थे। हेल्पलेस फॉर अ मोमेंट, कुछ क्षण के लिए, by the side of the road, road के किनारे, before rushing away in the other direction, फिर दूसरे डायरेक्शन में चले जाते थे। सीधी सी बात है कि पेड़ ऐसे भागते हुए चले आएंगे, ऐसा उसको लगता था कि बस जा रही है, और जब बस इसके नज़दीक पहुंचती तो पेड़ थोड़ी देर खड़ा दिखाई देता था और उसके बाद फिर पीछे लौटता दिखाई देता था दूसरे डायरेक्शन में। Suddenly Balli clapped her hands, अचानक बल्ली को बड़ा मज़ा आया।
विद ए ग्ली, मतलब हैप्पी एंड डिलाइटेड फील कर रही थी वो बड़ी मस्ती में। अ यंग काउ, एक काउ थी, टेल हाई, अब चूंकि जब काउ दौड़ती है तो उसकी पूंछ ऊपर उठ जाती है in the air, was running very fast, बहुत तेज दौड़ के आ रही थी, right in the middle of the road, और रोड के एकदम बीचों बीच में, right in front of the bus. अब चूंकि कभी कभी जानवर आ जाते हैं तो कभी इधर कभी उधर, तो बस को रोकना पड़ता है, बस भी ड्राइवर भी सोच नहीं पाता कि इधर से लेके जाऊँ उधर से लेके जाऊँ। वो नज़ारा वहाँ नजर आया, right in front of the bus. The bus slow to a crawl, bus रुक गई और धीरे धीरे रेंगने लगी कि कहीं एक्सीडेंट ना हो। And the driver sounded his horn, driver अपनी साउंड से हॉर्न बजा रहा था, लाउडली अगेन एंड अगेन, बार बार। तो ये बल्ली को बड़ा मजा आ रहा था। But the more he honked, जितना वो हॉर्न बजाता था, आवाज़ देता था, the more frightened the animal became, तो जो जानवर था यानी कि गाय डर जाती थी बेचारी और रोड पे ही और दौड़ने लगती थी यहाँ वहाँ। गैलप्ड का मतलब अपने कदमों से वो दौड़ने की कोशिश कर रही थी। Always right in front of the bus, और बार बार बस के सामने आ जाती थी, यानी बस इधर जाए तो इधर, इधर जाए तो इधर, ये तो हो ही जाता है अक्सर। ये देखिए पूंछ उठी हुई है इसकी। Somehow this was very funny to Balli, Balli को बड़ा मस्त लगा ये नज़ारा। शी लाफ्ड एंड लाफ्ड, हंस हंस के लोट पोट हो गई, बच्ची थी। देखिए यहाँ नज़र आ रहा है कि कहीं मैडम वैडम नहीं थी। And there was tears in her eyes, इतनी हंसी इतनी हंसी कि उसकी आंखों से आंसू निकल आए। Hey lady haven't you laughed enough, तो ये मुझे लगता है कंडक्टर ने बोला है, हे लेडी बहुत हंस चुकी, better save some for tomorrow, अरे कुछ हंसी कल के लिए भी बचा के रख लो। बहुत मस्त था भाई कंडक्टर भी। At last the cow moved off the road, अंत में फिर काउ यहाँ से वहाँ रोड से चली गई। And soon the bus came to a rail road crossing, फिर बस ऐसी जगह पहुंची जहाँ पे रेल रोड क्रॉसिंग थी। A speck of a train could be seen in the distance, कुछ दूरी पर, स्पेक मतलब एक स्पॉट, एक बिंदु, तो ये बनी है रेलवे लाइन और ट्रेन दूर से एक नज़र आ रही है बूंदी के रूप में, मतलब एक डॉट के रूप में, फिर धीरे धीरे वो बड़ी होती चली जाएगी। Speck of a train could be seen in the distance growing bigger and bigger, फिर वो धीरे धीरे स्पेक जो है बड़ा होता चला गया, यानी कि ट्रेन नज़दीक आती चली गई। Then it rushed past the crossing gate, उसके बाद बहुत तेज़ी से गेट में सामने से गुजरती हुई चली गई ट्रेन, विद ट्रिमेंडस रोर, खूब तेज़ आवाज़ करते हुए, धड़धड़ाते हुए, रैटल खड़खड़ाते हुए, खड़खड़ खड़खड़ करते हुए, शेकिंग द बस, यहाँ तक कि बस तक हिल गई, क्योंकि वाइब्रेशन होता है ना धरती का। Then the bus went on and passed the train station, उसके बाद फिर बस आगे निकली और ट्रेन स्टेशन को पार किया। From there it traversed a busy well laid out shopping street, अब वो पहुंची ऐसी जगह जहाँ पर दुकानें थी, ऐसी रोड पर। ट्रेवर्स का मतलब ये होता है कि टू ट्रेवल अक्रॉस और पास ओवर, यानी जहाँ जहाँ से गुजर रही थी उबड़ खाबड़ रस्तों पे, तो ट्रेवर्सिंग कहलाएगा। एंड टर्निंग, मुड़ते हुए, एंटर्ड अ वाइडर थॉरोफेयर, यानी थॉरोफेयर एक आम रास्ता जहाँ से सब लोग आ जा सके, busy public road. Such big bright looking shops, इसका मतलब यह है कि कुछ ऐसी जगह पहुंच गई थी बस जहाँ पर बड़ी बड़ी दुकानें थी जो शायद उसने कभी नहीं देखी थी, क्योंकि विलेज में रहती थी। मतलब वो पहली बार एक नई दुनिया से इंट्रोड्यूस हो रही थी।
What glittering displays of clothes, यानी चमचमाते हुए कपड़े नज़र आ रहे थे वहाँ पे, डिस्प्ले पर रखे गए थे। एंड अदर मर्चेंडाइज, यानी कि जो बिकने के लिए सामान रखा गया था। इस वक्त कुछ बड़ी मार्केट पर वो बस को गुजरते हुए देख रही है। सच बिग क्राउड्स, इतनी ज़्यादा भीड़, ये भी अद्भुत था उसके लिए। स्ट्रक डम विद वंडर, यानी जब आप कोई ऐसी चीज़ देखते हैं कि आप एकदम सरप्राइज्ड फील करते हैं कि आपका मुंह खुला का खुला रह जाता है, ना मुंह से बोल निकलते हैं एकदम, तो स्ट्रक डम विद वंडर, वो इन सब नज़ारों को देखकर स्तब्ध थी। वली गैप्ड एट एवरीथिंग, आंखें फाड़ फाड़ कर वो चीज़ों को देख रही थी, gaping. Then the bus stopped, फिर बस रुकी, एंड एवरीवन गॉट ऑफ, सब उतरने लगे। अच्छा वो टाउन पहुंच गई ना, इसलिए यहाँ पे एक्सेप्ट बल्ली, बल्ली को छोड़कर सब उतर गए। अच्छा उसे क्या मालूम था कि टाउन पहुंच गए हम, टाउन यही है। Hey lady said the conductor, conductor ने कहा aren't you ready to get off, आपको नहीं उतरना क्या? This is as far as your thirty paisa, ये तीस पैसे से इतनी दूर तुम आ सकती थी ना, आ गई, तीस पैसा तुम्हें यहीं तक लेके आ सकता था। नो वल्ली सेड, वल्ली ने कहा नहीं, I am going back on this same bus, मैं इसी बस से वापस भी जाऊंगी। She took another thirty paisa from her pocket, उसने पॉकेट से फिर तीस पैसा निकाला and handed the coins to the conductor को दे दिया। Why is something the matter, क्यों, क्या कोई मामला है क्या, कोई बात है क्या? No nothing is the matter, नहीं कोई बात नहीं। I just felt like having a bus ride, बस मुझे बस राइड करने का मन था, बस इतनी सी बात है। Don't you want to have a look at the sights, तो समझ गया कि बच्ची है और कभी बस पे उसने यात्रा नहीं की थी, तो शायद नज़ारे भी पहली बार देख रही होगी। तो उसने कहा कि तो जो कुछ भी यहाँ नज़ारे हैं उनको देखना चाहोगी, नहीं है क्या तुम्हारी इच्छा, बाहर चल कर देखो चीज़ों को। Now that you are here, मतलब अब तुम यहाँ आई गई हो तो देखो, बाहर निकलो। ऑल बाई माई सेल्फ, अकेले, oh I would be much too afraid, मैं तो डर जाऊंगी, तो घबराहट होगी। ग्रेटली अम्यूज्ड, इस पर उसको बड़ी हंसी आई होगी कंडक्टर को, मतलब बच्ची है और इस तरह की बातें कर रही है। तो by the girl's way of speaking, जिस प्रकार से बच्ची बोल रही थी उस पर द कंडक्टर ने कहा but you are not afraid to come in the bus, bus में जब तुम चढ़ी थी तो मैं नहीं डर, डर लग रहा था। Nothing to be afraid about that. अच्छा देखिए फिर रिटॉर्ट कर रही है, जवाब दे रही है, रिप्लाई कर रही है, मतलब कम नहीं थी ये। कहा उसमें क्या डरने की ज़रूरत है। वेल देन, तो कंडक्टर भी कम नहीं, तो कहा अच्छा खैर फिर तो फिर why not go to that stall, तो उस स्टॉल पे जाओ, मतलब स्टॉल आप जानती हैं जो मूवेबल होते हैं, हटाए जा सकते हैं, ओवर देयर जो वहाँ बना हुआ है, and have something to drink, जाओ कुछ पियो यो, nothing to be afraid about that either, उसमें तुम्हें क्या डर लगेगा। ईदर मतलब यहाँ पे है कि तुम बस में जब चढ़ सकती हो तो जाओ स्टॉल में जाके पियो, ड्रिंक लो वहाँ पे, उसमें भी तुम्हें डरने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। ओह no I couldn't do that, ना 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 मैं नहीं कर सकती है। Well then let me bring you a cold drink, तो उन्होंने कहा ठीक है फिर मैं तुम्हारे लिए कोल्ड ड्रिंक लेके आता हूँ।
No I don't have enough money, अरे मेरे पास पैसा नहीं ना ज़्यादा, just give me my ticket, बस मुझे टिकट दे दो, बस इतना ही। देखिए बच्ची है आठ साल की और उसे कोई चीज़ ला के देना चाहता है, तो एक तो प्रिकॉशन के तौर भी हो सकता है और दूसरा बच्चे कितने टेम्प्ट हो जाते हैं इन सब चीज़ों के लिए, but she was controlling over her desires, over her temptations. It will be my treat and not cost you anything. अरे ये समझ लो मेरी तरफ से तुम्हारे लिए एक ट्रीट है एंड नॉट कॉस्ट एनी, तुम्हें कोई भी पैसा नहीं देना इसकी जरूरत। No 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 she said firmly, उसने कहा ना ना ना, बड़ी दृढ़ता के साथ, मतलब वेरी कमांडिंग वॉइस के साथ, प्लीज़ प्लीज़ नो नो नो, नहीं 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 रहने दो। द कंडक्टर श्रग्ड, जैसे हम कंधे उचकाते हैं ना, हम्म, कोई बात नहीं। एंड दे वेटेड अंटिल, तो फिर इंतजार करने लगे। It was time for the bus to begin, तो जब लोग फिर आए होंगे, फिर चढ़े होंगे, तो फिर रिटर्न जर्नी भी शुरू हो गई बस। Again there were not many passengers, passengers ज़्यादा नहीं थे। दरअसल शुरू से बस चली, पैसेंजर ज़्यादा नहीं है, फिर बीच में चढ़ते हैं, फिर बस भरती है, तो वो चीज़ यहाँ पर है। एक क्वेश्चन यहाँ भी मैं आपके लिए आंसर कर देता हूँ कि why didn't Valli want to go to the stall and have a drink, because he did not have enough money and also as a precaution because he was first time out and she did not have her parents with her, so she was afraid. What does this tell you about her? She was smart, intelligent and knew कि in new areas at strange places it is safe to be in the bus instead of going there and getting into any trouble or maybe losing the bus or maybe losing the money or getting into the hands of any strangers that may be harmful. तो इसका आंसर आप कुछ भी लिख सकते हो दूसरे पार्ट का। Fourth part, won't your mother be looking for you, क्या तुम्हारी माँ तुम्हारा इंतजार नहीं कर रही होंगी? द कंडक्टर आस्क्ड। देखिए कंडक्टर भले ही जॉली टाइप का था लेकिन वो भी बच्चे की तरफ थोड़ा सा केयरफुल है। When he gave the girl her ticket, जब बच्ची को टिकट दिया उसने तो पूछा, no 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 one will be looking for me, नहीं नहीं मेरा कोई इंतजार नहीं कर रहा होगा। द बस स्टार्टेड, बस चलने लगी। And again there were the same wonderful sights, फिर वही नज़ारे नजर आ रहे थे। आखिर बस रिटर्न जर्नी पर थी ना। Valli was not bored in the slightest, यानी थोड़ा सा भी बोर्ड नहीं हो रही थी। And greeted everything with the same excitement, जैसे उसने शुरू की जब टाउन की तरफ बस जा रही थी, जो एक्साइटमेंट उसे उस वक्त फील हो रहा था वही एक्साइटमेंट उसे अभी भी फील हो रहा था चीज़ों को देखकर। She felt the first time, मतलब फर्स्ट टाइम जो उसको मज़ा आ रहा था वही फिर आ रहा था। But suddenly she saw a young cow. देखिए जब हम लौटते हैं और कोई चीज़ें हमें याद रह जाती हैं तो ये होता है कि देखो फिर वही चीज़ नज़र आएगी क्योंकि हम उसी रास्ते पे दोबारा जा रहे हैं। और फिर वो बच्ची थी, बच्चे बहुत एक्टिव होते हैं, एनर्जेटिक होते हैं, बहुत इंडिफरेंट नहीं फील करते बड़ों की तरह। But suddenly she saw a young cow, फिर उसे एक गाय दिखाई दी, लाइंग डेड, मरी हुई थी, by the road side just where it had been struck, ठीक उसी जगह जहाँ पर उसको टक्कर लगी थी, by some fast moving vehicle, शायद किसी फास्ट मूविंग व्हीकल से, क्योंकि इसकी बस ने टक्कर नहीं मारी थी। Now here the story become sensitive. और देखिए बच्ची पर क्या असर पड़ता है। Isn't that the same cow that ran into front of the bus, क्या ये वही काउ है जो बस के सामने आ गई थी? आवर ट्रिप, हमारी जब हम टाउन की तरफ जा रहे थे। She asked the conductor, conductor से उसने पूछा।
The conductor nodded, conductor ने सिर हिलाया। And she was overcome with sadness. आप वहाँ देखिए एक जगह में पढ़ा था ओवरकम विद शाइनेस, यानी उस शर्म के मारे आँख बचाते हुए जाके बैठ गई थी और यहाँ पर उसके ऊपर उदासी छा गई। What had been a lovable, कितनी प्यारी ब्यूटीफुल सुंदर क्रीचर, प्राणी मतलब वो गाय, जस्ट लिटिल वाइल अगो, बस कुछ ही देर पहले तो इतनी प्यारी सी सुंदर सी लग रही थी, चल फिर रही थी, हैड नाउ सडनली लॉस्ट, अचानक खत्म हो गई, उसका चार्म खत्म हो गया, ना वो ब्यूटी ना वो लवेबल लग रही है, क्योंकि अब लोग क्या करेंगे, उसे उठा के फेंक देंगे। एंड इट्स लाइफ, यानी अब उसे हेट करेंगे, कोई उससे प्यार नहीं करेगा मरी हुई गाय से। एंड इट्स लाइफ, उसकी लाइफ भी खत्म हो गई। एंड लुक्ड सो हॉरिबल, कितनी हॉरिबल लग रही थी, क्योंकि देखिए उल्टा सीधा उसका शरीर हो गया होगा टक्कर खाने के बाद। सो फ्राइटनिंग, कितनी डरावनी लग रही थी। एज इट ले देयर, वहाँ पड़ी हुई थी। लेग्स स्प्रेड ईगल्ड, मतलब उसके पैर यहाँ वहाँ फैले हुए थे। A fixed stare in its lifeless eyes, उसकी आंखों में, मतलब आंखें जो खुली की खुली रह जाती हैं तो वो फिक्स्ड, लाइफलेस जिनमें जीवन ना हो, आंखों में बिल्कुल मूवमेंट नहीं था। ब्लड ऑल ओवर, चारों तरफ ब्लड फैला हुआ था, हॉरिबल लग रहा था सब कुछ। अब वो बच्ची थी आठ साल की, बड़े को भी हॉरिबल लगता है, वो तो बच्ची थी, क्या उसके मन पे गुजरी होगी। The bus moved on, बस आगे चल दी। The memory of the dead cow haunted her, अब उसे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था। हॉन्टेड मतलब होता है कि उसके दिलो दिमाग पे वही बात छाई हुई थी जो भूल नहीं पा रही थी, उस डेड काउ का जो नज़ारा उसने देखा था, बुरा नज़ारा। डैम्पनिंग हर इंथुजियाज्म, जो चीज़ कम कर दे आपके इंथुजियाज्म को, आपके उत्साह को, मतलब किसी चीज़ की इंटेंसिटी को कम कर दे, दैट इज़ कॉल्ड डैम्पनिंग। तो उसका उत्साह, उसका एक्साइटमेंट, उसकी जो मस्ती थी सब खत्म हो गई। She no longer wanted to look out of the window, अब वो खिड़की के बाहर झांक कर देखना भी नहीं चाहती थी। She sat thus glued to her seat, बस अपनी सीट पर चुप के बैठी रही। Until the bus reached her village, जब तक कि बस उसके घर नहीं पहुंच गई गांव। थ्री फोर्टी पर, और फोर तक सोती उसकी माँ। शी स्टूड अप, वो उठी, एंड स्ट्रेच्ड हरसेल्फ, क्योंकि बैठी हुई थी, खड़ी होकर थोड़ी उसने अंगड़ाई ली। Then she turn to the conductor, conductor की तरफ मुड़ी एंड सेड वेल सर, बढ़िया sir, I hope to see you again, फिर मुलाकात होगी, ऐसा हम लोग कहते हैं। इसका मतलब शी हैड मैनर्स आल्सो, लेकिन किन के साथ, जो उसे अच्छे लगे। Okay ma'am, he answered her, यानी अभी भी मैम, स्माइलिंग, मुस्कुराते हुए। Whenever you feel like a bus ride, कभी भी तुम्हारा बस में यात्रा करने का मन करे, कम, जरूर चलिए आना, ज्वाइन अस, और हमें ज्वाइन करना है। And don't forget to bring your fare, हाँ किराया लाना मत भूलना, क्योंकि बिना किराया यात्रा करना अपराध। She laughed and jump down, वो हंसी और उसके बाद कूद कर बस से नीचे चली गई। बच्चे ऐसे ही होते हैं, कुत्ते फांदते चलते हैं। देन अवे शी वेंट, और उसके बाद वो ओझल होती चली गई, बस से दूर होती चली गई, रनिंग स्ट्रेट फॉर होम, और घर पे दौड़ती हुई पहुंची। When she entered her house, जब वो घर में पहुंची, she found her mother awake, उसकी माँ जागी हुई थी, and talking to one of Valli's aunts, और वल्ली की एक चाची से यानी आसपास के पड़ोस से बातचीत कर रही थी। The one from South Street, South Street से कोई होगी लेडी।
This aunt was a real chatterbox, यानी पटर पटर करने वाली, खूब बोलने वाली। नेवर क्लोजिंग हर माउथ, कभी उसका मुंह बंद नहीं होता। वंस she started talking, एक बार शुरू हो गई तो चुप नहीं होती थी। And where have you been, अरे तुम कहाँ थी? Said her aunt when Valli came in, जब वल्ली आई तो उसकी आंट ने कहा, क्योंकि वल्ली कुछ देर से नहीं रही होगी। अच्छा, जो बहुत बकबक करते हैं ना, उनकी नज़र भी हर जगह रहती है। शी स्पोक वेरी कैजुअली, मतलब उसने ऐसी कैजुअली कह दी, कहाँ थी तुम अभी तक, नॉट एक्सपेक्टिंग अ रिप्लाई। तो कैजुअली था तो उत्तर ना भी तो, तो चलता है। सो बल्ली जस्ट स्माइल्ड, इसलिए बल्ली भी स्माइल करके रह गई। And her mother and aunt went on with their conversation, इसका मतलब इन्हें बिल्कुल भी शक नहीं हुआ। बच्चे आते जाते रहते हैं तो वो अपनी बातचीत में मशगूल हो गए। Yes you are right, her mother said, उसकी माँ ने कहा, मतलब कुछ बातचीत का मसला रहा होगा। So many things in our midst and in the world outside, हम लोगों के बीच में और बाहर की दुनिया में कितना कुछ होता है। How can we possibly know about everything, हमें सारी चीज़ें कहाँ से पता होंगी। And even when we do know, और हमें पता भी चल जाए अबाउट समथिंग, किसी की चीज़ के बारे में, वी ऑफन कांट अंडरस्टैंड, तो हमें समझ कैसे आएंगी कंप्लीटली, पूरी तरह हम समझ भी नहीं पाते। क्या समझ सकते हैं हम लोग? कहने का मतलब यह है कि बहुत सी चीज़ें हम पढ़ते हैं, सुनते हैं, तो सुन तो लेते हैं, पढ़ लेते हैं, लेकिन उतनी फील नहीं कर पाते उन सब चीज़ों को, क्योंकि हमें वो चीज़ें ठीक से समझ में नहीं आती, हमें उनका एक्सपीरियंस नहीं होता। ओह यस, ब्रीदेड बल्ली। अच्छा, बल्ली आस ही पास रहेगी। उसने एक सांस लेके कहा हाँ। व्हाट आस्क्ड हर मदर, माँ ने कहा क्या? What is that you say, क्या कहा तुमने? ओह सेड बल्ली, बल्ली ने कहा ओह I was just agreeing with what you said, अरे मैं तो बस ये कह रही थी कि हाँ हाँ जो तुम कह रही हो माँ ना बिल्कुल सही है। About things happening without our knowledge, हमारे बिना भी जानकारी के चीज़ें होती रहती हैं। Just a chit of a girl. देखिए चिट ऑफ ए गर्ल का मतलब एन इमेच्योर चाइल्डिश गर्ल, मतलब एक बच्ची जो मैच्योर ना हो, तो वैसी तो थी। और थोड़ा सा हम इस तरह भी कह सकते हैं कि अभी छोटी सी बित्ता भर की बच्ची है ये, छोटी सी एक छटाक की। एंड सेड हर आंट, उसकी आंट ने कहा, एंड येट, और फिर भी she pokes her nose into our conversation, हम बड़ों की बातचीत में बीच में टांग अड़ाती रहती है। Just as though she were grown lady, जैसे बहुत बड़ी लेडी बन गई हो। जैसे कभी हम घर में कहते हैं कि अम्मा बनने की कोशिश मत करो, बच्चों को कह देते हैं कभी कभी, खासकर छोटी बच्ची को। वो जो चैटर बॉक्स थी ना, वो बोल रही है। बल्ली स्माइल टू हरसेल्फ, बल्ली खुद मुस्कुराई। वो जानती थी चाची उसकी कैसी थी, aunty. She didn't want them to understand, क्योंकि चाहती थी कि वो बिल्कुल समझे ना कि उसकी स्माइल के पीछे का राज क्या है। उसकी स्माइल के पीछे का राज यही है कि बस राइड करके लौटी है और उसने कई नए नज़ारे देखे, नए लोगों से मिली, नई जानकारियाँ हुई जो शायद वो सुनती थी, कभी अपने अपनी आँख से देखा नहीं था। आज वो उसको समझ पाई। But then there was not much chance of that was there, और फिर कोई चांस था भी नहीं। क्या कोई चांस था क्या? यहाँ किस चांस की बात हो रही है? ये उस चांस की बात हो रही कोई समझ पाए कि वो बस राइड करने गई थी। इतने आसानी से उसका प्लान सफल हो गया था। क्यों? क्योंकि ना उसकी मम्मी को शक, ना उसकी चाची को शक, यानी आंटी को। Translated from the Tamil by K S Sundaram, illustrated by R K Laxman. तो इसमें जो कार्टून है वो आर के लक्ष्मण के हैं।
बहुत बड़े कार्टूनिस्ट थे, अब नहीं है। टाइम्स ऑफ इंडिया में बड़े कार्टून इनके छपा करते थे रोज़। और ये वलिक्कानन तमिल में लिखा था उन्होंने और के एस सुंदरम ने उसे ट्रांसलेट किया इंग्लिश में। तो ये स्टोरी यहीं ख़त्म होती है। और इस स्टोरी में हमने देखा किस प्रकार से एक बच्ची जो मात्र आठ साल की होती है, ओनली एट ईयर्स ओल्ड, किस प्रकार से बाहर की दुनिया में निकलती है और टैकल करती है सबको। इससे उसके स्मार्ट, इंटेलिजेंट, क्लेवरनेस और कैसे अपने आप को सेफ रखा जा सकता है और कैसे अपनी सेल्फ प्रेस्टीज, सेल्फ एस्टीम और सेल्फ रिस्पेक्ट को बनाए रखा जा सकता है, वो चीज़ें नज़र आती हैं। दब्बू नहीं थी और विल पावर की स्ट्रांग थी, कैसे डिज़ायर्स पे कंट्रोल करती है, पैसे बचाती है जबकि बड़े भी इस तरह नहीं कर पाते हैं, और अपनी इच्छा को पूरा करती है, अपने गोल में वो कामयाब होती है। तो सब कुछ अच्छा ही होता है, लेकिन वो गाय वाला इंसिडेंट, डेथ क्या होती है, क्योंकि उसने उसको लाइफ में देखा होता है गाय को, उसके बाद उसे डेथ देखती है, तो लाइफ में ब्यूटी है, डेथ इज़ हॉरिबल। मेरे ख्याल से इस बात से आप मेरे सहमत होंगे कि लाइफ इज़ ब्यूटीफुल। सब लोग जीवन जीना चाहते हैं चाहे जैसा भी हो, और डेथ इज़ हॉरिबल, लोग मौत से भागना चाहते हैं। सारी ब्यूटी चली जाती है, सारा चार्म चला जाता है। और एक प्रकार से इसमें देखा जाए तो जीवन जिसे कहा जाता है कि पल भर का है, क्षण भंगुर है, एक पानी का बुलबुला है, कब ख़त्म हो जाए कोई नहीं जानता। कि कुछ देर पहले गाय जिंदा थी, उसके बाद अचानक ख़त्म हो गई। और जो चीज़ें हम अपनी आँख से देखते हैं वो हमें समझ में आती हैं, जो चीज़ सुनते हैं उनसे कहीं ज़्यादा, और फिर उनका हमारे ऊपर असर भी होता है। जैसे वो लौटती बस में फिर जब वो नज़ारा देखती है, शांत हो जाती है, सारी मस्ती भूल जाती है। चूँकि होती बच्ची है, इसलिए जब वो घर पहुंचती है तो वो चीज़ उसके दिमाग से थोड़ा सा निकल जाती है। मुझे इस चैप्टर में जो अच्छा लगा वो ये लगा कि किस प्रकार से वो अपने मन पे कंट्रोल करते हुए, एक एक पैसा जोड़ते हुए, वो बस अपने ख्वाब को पूरा करने के लिए, अपनी इच्छा को पूरा करने के लिए वो पैसे बचाती है और अंत में वो बस राइड करके ही छोड़ती है। आप भी अगर ठान लीजिए मन में तो आप भी कर गुजरोगे हर वो अच्छी चीज़ जिसे आप चाहते हो। ये भी सीख इस चैप्टर से हमें मिलती है। और इस ट्यूटोरियल को ख़त्म करने से पहले ये भी कैसे भूल सकते हैं कि कैसे वो बार-बार कहती है कि मैं बच्ची नहीं हूँ, मेरे पास तीस पैसे हैं, मैंने टिकट लिया है। So ending this tutorial here. Thank you for watching the video tutorial. See you in the next video. Till then, goodbye. Take care.